ईपीएफओ ने लगभग 70 से 80 परसेंट जो काम है वो online कर दिया है, बट अभी भी जो है 20 से 25 परसेंट काम ऐसा बचा है जो आप online नहीं कर सकते। और ये जो 15 से 20 परसेंट जो काम बचा है जो आप online नहीं कर सकते, इसकी वजह से एक नहीं हजार नहीं लाखों PF मेंबर्स ऐसे हैं जो अपना PF का पैसा विड्रॉ नहीं कर पा रहे। तो top 5, पांच ऐसी डिटेल, पांच ऐसे जो करेक्शन आप घर बैठे नहीं कर सकते, उनके बारे में आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रदीप, आप देख रहे हैं technology up. तो पहली जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो ये है कि ईपीएफओ ने अभी कुछ साल पहले ये बदलाव किया है कि अगर किसी PF मेंबर का आधार कार्ड नंबर उसके यूएनपीएफ अकाउंट के साथ लिंक नहीं है तो वो अब जो है उसको online घर बैठे अपने मोबाइल से या फिर लैपटॉप से लिंक नहीं कर सकता, उसको अपनी कंपनी की हेल्प लेनी पड़ेगी। Joint declaration जो फॉर्म रहता है उसको भरकर ईपीएफओ के उस PF ऑफिस में जमा कराना पड़ेगा जहां पर आपका PF अकाउंट है। उसके बाद ही जो है आपका जो आधार कार्ड नंबर है आपके PF UAN Account के साथ लिंक होगा। तो पहली तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है। पहले ईपीएफओ ने ये फैसिलिटी दे रखी थी कि अगर किसी PF मेंबर का आधार कार्ड नंबर उसके PF UAN Account के साथ लिंक नहीं है तो वो जो है online link कर सकता था, बट अब पिछले एक दो साल से ईपीएफओ ने ये फैसिलिटी हटा दी है। अब अगर आपको अपना आधार कार्ड नंबर जो है अपने PF UAN Account के साथ लिंक करना है या फिर आपके PF UAN Account के साथ आपका आधार कार्ड नंबर गलत अपडेट हो गया है, गलत लिंक हो गया है, तो उसके लिए आपको अपनी कंपनी की हेल्प लेनी पड़ेगी जहां पर आप काम कर रहे हो। कंपनी इसमें आपकी हेल्प करेगी। Joint declaration form भरकर आपको फॉर्म ईपीएफओ के PF ऑफिस में जमा कराना पड़ेगा। उसके बाद 20 से 25 दिन के बाद जो है आपकी प्रॉब्लम ठीक होगी। तो पहली तो प्रॉब्लम यह है कि अगर किसी PF मेंबर का आधार कार्ड नंबर उसके PF UAN Account के साथ लिंक नहीं है तो उसको जो है online link नहीं कर सकता। अब दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि एक छोटी सी गलती की वजह से जब हम कंपनी छोड़ देते हैं तो हम डेट ऑफ एग्जिट काफ़ी सारे PF मेंबर जो है खुद अपडेट भी कर लेते हैं, बट जाने अनजाने में जो है गलत डेट जो है वो सेलेक्ट हो जाती है और रॉन्ग यानी कि गलत डेट ऑफ एग्जिट जो है मेंशन हो जाती है। और एक बार अगर आपकी गलत डेट ऑफ एग्जिट मेंशन हो जाती है आपके PF UAN Account में तो फिर आप उसको online ठीक नहीं कर सकते। उसके लिए भी आपको Joint declaration जो फॉर्म रहता है वो भरकर ईपीएफओ के PF ऑफिस में जमा कराना पड़ेगा। तो दूसरी प्रॉब्लम ये है कि अगर जाने अनजाने में अगर आपकी डेट ऑफ एग्जिट गलत अपडेट हो गई है तो उसको भी आप online ठीक नहीं कर सकते। अब बात करते हैं तीसरी, तीसरा यह है कि अगर जाने अनजाने में या फिर जानबूझकर आपकी कंपनी ने या फिर किसी भी तरीके से आपके PF अकाउंट में आपकी डेट ऑफ ज्वाइनिंग, पहले हम बात कर रहे थे डेट ऑफ एग्जिट की, अब बात कर रहे हैं डेट ऑफ ज्वाइनिंग अगर गलत अपडेट हो गई है तो उसको भी आप जो है online ठीक नहीं कर सकते। उसके लिए भी Joint declaration जो फॉर्म है वो भरकर ईपीएफओ के पीएफ ऑफिस में जमा कराना पड़ेगा। चौथी सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो कि मेरे को हर वीडियो के कमेंट बॉक्स में देखने को मिलती है, फादर नेम करेक्शन। अगर आपके PF अकाउंट में आपकी कंपनी ने, क्योंकि जब PF अकाउंट क्रिएट होता है तो हम तो पिताजी की, पापा की जो डिटेल है वो सही देते हैं, सही मेंशन करते हैं, सही फॉर्म में डालते हैं, लिखते हैं, बट फिर भी क्या होता है कि जो कंपनी है वो बल्क में जो है PF अकाउंट क्रिएट करती है और उनसे जो है गलती हो जाती है और पीएफ मेंबर के जो पिताजी का नाम है वो कंपनी जो है जाने अनजाने में कैसे भी बोल सकते हैं गलत अपडेट कर देती है उनके PF UAN Account में, और कंपनी की गलती की वजह से पीएफ मेंबर का जो पीएफ का जो पैसा रहता है वो फंस जाता है, क्योंकि अभी तक ईपीएफओ ने फादर नेम करेक्शन की online फैसिलिटी नहीं दी है। अगर आपके PF UAN Account में आपके पिताजी का नाम गलत अपडेट है, गलत मेंशन है, तो उसके लिए भी आपको Joint declaration जो फॉर्म रहता है वो भरकर अपनी कंपनी से साइन मोहर लगवाकर लेटर लिखवाकर ईपीएफओ के उस पीएफ ऑफिस में जमा कराना पड़ेगा जहां पर आपका PF अकाउंट है। उसके बाद जमा कराने के 20 से 25 दिन के बाद जो है आपके PF UAN Account में आपके पिताजी का नाम जो है करेक्ट अपडेट कर दिया जाता है पीएफ ऑफिस की तरफ से। अब पांचवी जो प्रॉब्लम जो कि आप online ठीक नहीं कर सकते वो है, जब हम डेट ऑफ एग्जिट मेंशन करने जाते हैं तो वहां पर डेट ऑफ एग्जिट रीजन भी हमें सेलेक्ट करना रहता है। तो अगर आप गलती से जाने अनजाने में डेट ऑफ एग्जिट रीजन गलत मेंशन कर देते हो, गलत सेलेक्ट कर लेते हो, उसके बाद आप उसको online ठीक नहीं कर सकते। तो डेट ऑफ एग्जिट जो रीजन रहता है अगर वो गलत अपडेट हो गया है और उसको ठीक करवाना है, आपका क्लेम जो है रिजेक्ट हो रहा है कि भाई आपका date of exit region reason जो है वो गलत अपडेट है, तो उसको भी आप online ठीक नहीं कर सकते। उसके लिए भी आपको जो है फॉर्म भरकर ईपीएफओ के उस पीएफ ऑफिस में जमा कराना पड़ेगा जहां पर आपका PF अकाउंट है। तो ये पांच कॉमन बोल सकते हैं, पांच ऐसे इंपॉर्टेंट काम आप online नहीं कर सकते। इसके लिए आपको Joint declaration जो फॉर्म रहता है वो भरकर ईपीएफओ के पीएफ ऑफिस में जमा कराना पड़ेगा, तभी आप जो आप जो है ये करेक्शन करवा सकते हैं। और अगर आपको नहीं पता कि भाई Joint declaration form जो है वो कैसे भरते हैं, अगर आप आपके PF अकाउंट में भी इन पांच में से कोई गलती हो गई है उसको ठीक करवाना है, तो इसके ऊपर मैंने एक सेपरेट डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो वीडियो आप देख सकते हो। और अगर आपको Joint declaration form डाउनलोड करना है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जो है इस फॉर्म को आप डाउनलोड कर सकते हो। तो आज की वीडियो में इतना ही था, और आगे भी इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज वीडियो पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं जल्द एक और नई जानकारी, एक और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। अपना ख्याल रखेगा। बाय बाय, टेक केयर।